तेली साहू समाज जो है वो बिहार में 8 अक्टूबर को एक बड़ी बैठक करने जा रहा है। जी हाँ, तेली जाति की हम बात कर रहे हैं। जातीय जनगणना की रिपोर्ट आई है जिसमें तेली की संख्या को बेहद कम बताई गई है और इस बैठक का नेतृत्व जो है वो जदयू के ही सांसद sunil kumar pintu करने जा रहे हैं। जी हाँ, जदयू से सांसद हैं लेकिन अपने ही पार्टी के खिलाफ अब वो स्टैंड ले रहे हैं और इसका कारण बताया जा रहा है कि उनकी जो जाति है तेली साहू समाज, उनकी जनगणना में अनदेखा किया गया है उस समाज को, उनकी बेहद कम संख्या बताई गई है। अब इसे लेकर एक नया विवाद खड़ा हो गया है कि अब जदयू के अंदर खाने से भी जातीय जनगणना के खिलाफ आवाज जो है, स्वर जो है वो बुलंद किए जा रहे हैं। अब देखिए, बिहार में इसे लेकर सियासत अपने चरम पे है। जातिगत आंकड़ों के हिसाब से हिस्सेदारी की बात होने लगी है। कई इलाकों में यह रिपोर्ट मिल रही है कि उनके यहाँ तो कोई गणना करने पहुंचा ही नहीं है। कई ऐसे इलाके हैं, मुजफ्फरपुर की बात कीजिए, खुद राजधानी पटना के ऐसे कई इलाके हैं जहां पर गणना कर्मी नहीं पहुंचे हैं और लोग इस बात को सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म पर इस बात को सामने ला रहे हैं। राजनीतिक गलियारे की बात करें तो उपेंद्र कुशवाहा से लेकर सम्राट चौधरी और चिराग पासवान भी लगातार स्वर में स्वर मिला रहे हैं और ये बात को कह रहे हैं कि जातीय जनगणना की रिपोर्ट जो है उसके आंकड़े जो है वो फर्जी हैं। लेकिन राजनीति का चरम तब हुआ जब खुद जदयू के अंदर से इसके खिलाफ बगावती सुर सामने आने लगे और वो भी कोई छोटा नेता नहीं, बजाबते सांसद जो हैं जदयू से sunil kumar pintu, वो इसे लेकर अब सवाल उठा रहे हैं। सीतामढ़ी से जदयू के सांसद sunil kumar pintu का कहना है कि जातिगत सर्वे में तेली समाज की गिनती ही नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि पटना में 8 अक्टूबर को तेली साहू समाज की बैठक होगी, उसमें जनगणना फिर से कराने की को लेकर अपनी मांग रखी जाएगी। जी हाँ, 8 अक्टूबर को एक बड़ी बैठक पटना में आयोजित की जाएगी, जिसके बाद बिहार सरकार के सामने एक पत्र लिखकर या हो सकता है कि जो डेलीगेट होंगे वो मिलने भी जाएंगे और इसकी मांग की जाएगी कि जातिगत जनगणना फिर से कराई जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक sunil kumar pintu का कहना है कि तेली साहू समाज जो है वो बेहद आक्रोश में है, सरकार ने उनके साथ इंसाफ नहीं किया। sunil kumar pintu ने गुरुवार को कहा कि जातीय जनगणना रिपोर्ट के अंदर जो तेली समाज की संख्या बताई गई है वो नगण्य है। उन्होंने यह भी कहा कि सर्वे में तेली समाज की गणना बिल्कुल ही नहीं की गई है, यदि गणना हुई भी है तो वो सही तरीके से दर्ज नहीं की गई है। उन्होंने इशारों इशारों में nitish kumar के ऊपर यह तंज कसा है कि बिहार सरकार बेहद हड़बड़ी में और हड़बड़ी से ज़्यादा अपने मन मुताबिक आंकड़ों को सामने रखा गया है, जिसमें कुछ जातियों को, एक या दो ऐसी जाति हैं जिनको विशेष लाभ पहुंचाने के लिए आंकड़ों के साथ बड़ा उलटफेर भी किया गया है। ये तमाम आरोप खुद जदयू के सांसद अपने ही नेता